Hello everyone and welcome to all in daily current affair MCQs. आज तारीख है 15 अगस्त 2020। तो first of all happy Independence Day to all. तो चलिए बढ़ते हैं आगे। क्वेश्चंस की ओर बढ़ने से पहले हमारे ये कुछ पेड सब्सक्रिप्शन है जिन्हें आप ले सकते हैं। ईयरली सब्सक्रिप्शन जो है फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ का है, मंथली नाइन्टी नाइन रुपीज़ का और N C R T two ninety nine rupees का। अगर ये सब्सक्रिप्शन आप आज लेते हैं, क्योंकि आज है 15 अगस्त टिल 15 अगस्त, तो आप ये थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ में अवेल कर पाएंगे। आपको करना क्या है कि थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ आपको गूगल पे या फ़ोन पे करना है रिस्पेक्टिव नंबर पे। उसके बाद हमारे साथ एक स्क्रीनशॉट शेयर करना है व्हाट्सएप पे। जैसे ही आप स्क्रीनशॉट को शेयर करते हैं आप ये सारी फैसिलिटीज़ को अवेल कर पाएंगे और अभी जो हम लोग करंट अफेयर डिस्कस करेंगे उसके पीडीएफ नोट्स को भी अवेल कर पाएंगे। तो चलिए बढ़ते हैं अपने पहले क्वेश्चन की ओर। तो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है transparent taxation honouring the honest platform के बारे में। आइए स्टेटमेंट्स को ध्यान से पढ़ लेते हैं। पहला स्टेटमेंट ये कहता है इसका जो एम है वो टैक्स पेयर और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के बीच का जो इंटरफेस है उसको एलिमिनेट करना है। दूसरा स्टेटमेंट ये कहता है कि ये जो प्लेटफॉर्म है वो एनालिटिक्स और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ करता है। तो बताइए कौन कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। मैं आपको बता देना चाहता हूँ पहला स्टेटमेंट भी बिल्कुल करेक्ट है और दूसरा भी बिल्कुल करेक्ट है, तो इस हिसाब से ऑप्शन सी करेक्ट हो जाता है। आइए जान लेते हैं इसके बारे में। तो देखिए हाल में ही इस प्लेटफॉर्म को पीएम ने लॉन्च किया है। इससे फ़ायदा क्या होगा कि इसमें ऑनर किया जाएगा ऑनेस्ट टैक्स पेयर्स को। देखिए इस जो ये प्लेटफॉर्म है इसका जो मेन एम है क्या है, वो ट्रांसपेरेंसी लाना इनकम टैक्स सिस्टम में और एम्पावर करना टैक्स पेयर्स को। इसके जो मेन फीचर्स है वो जानना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहला है फेसलेस असेसमेंट, फेसलेस अपील और tax payer charter. Faceless assessment के बारे में तो मैंने इस पहले स्टेटमेंट में बता दिया कि इंटरफेस को एलिमिनेट करना। फेसलेस अपील के बारे में जान लेते हैं। अगर फेसलेस अपील में ये होता क्या है कि अगर कोई अपील दायर होती है तो रैंडमली किसी भी ऑफिसर को अलॉट हो सकती है पूरे कंट्री में, और यहाँ तक कि इस ऑफिसर की जो आइडेंटिटी है ना उसको भी डिस्क्लोज नहीं किया जाएगा, वो अननोन रहेगा। चार्टर की बात कर ले, चार्टर में क्या है ना कुछ राइट्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ मेंशन है ऑफिसर्स के लिए भी और टैक्स पेयर्स के लिए भी। और इससे क्या बेनिफिट होगा वो भी देख लीजिए। इसमें क्या होगा ना, टैक्स पेयर को ना इनकम टैक्स ऑफिस जाने की ज़रूरत है ना ऑफिसर के पास जाने की ज़रूरत है। और इसमें जो सिलेक्शन होगा जिनको ऑनर किया जाएगा टैक्स पेयर्स को, उनका जो सिलेक्शन होगा ना वो एनालिटिक्स और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ करके किया जाएगा। तो इसीलिए ये न्यूज़ में था और ये सारी इन्फॉर्मेशन थी इस प्लेटफॉर्म के बारे में। चलिए बढ़ते हैं आगे। सेकंड क्वेश्चन जो वो सीरस के बारे में है। आइए स्टेटमेंट्स को ध्यान से पढ़ लेते हैं। पहला स्टेटमेंट ये कहता है कि एकमात्र ड्वार्फ प्लैनेट है जो कि लोकेटेड है इनर सोलर सिस्टम में। दूसरा स्टेटमेंट ये कहता है कि नासा का जो डॉन मिशन लॉन्च हुआ था वो इसी को स्टडी करने के लिए लॉन्च किया गया था। तीसरा स्टेटमेंट ये कहता है कि हाल में ही एक बहुत बड़ा सॉल्टी रिजर्वायर पाया गया है इसकी सरफेस के नीचे। तो बताइए कौन कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है।
मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि तीनों के तीनों स्टेटमेंट करेक्ट है, इस हिसाब से ऑप्शन डी करेक्ट हो जाता है। आइए जान लेते हैं इसके बारे में। तो देखिए, नासा का जो डॉन स्पेसक्राफ्ट है ना, उसने कुछ डेटा कलेक्ट किया है सीरस के बारे में, जो कि एक ड्वार्फ प्लैनेट है, कि उसके नीचे जो है सॉल्टी वाटर पाया गया है। दो डॉर जो डॉन मिशन था हमारा, सॉरी नासा का, वो दो मैसिव बॉडीज़ की स्टडी करने के लिए ही भेजा गया था, वेस्टा और सीरस के बारे में। साइंटिस्ट ने सीरस को ओशियन वर्ल्ड का स्टेटस दे दिया है क्योंकि इसके नीचे सॉल्टी वाटर का रिजर्वायर पाया गया है। देखिए, ये माना जाता है ना, सीरस जो है अभी भी जियोलॉजिकली एक्टिव है और वहाँ पे कायरो वोल्केनिज्म देखने को मिलता है। ऐसे मतलब जो नासा का मिशन था डॉन मिशन, उसके अंदर जो स्टडी हुई है कुछ एविडेंस मिले हैं कि वो जियोलॉजिकली एक्टिव है, वहाँ पे कायरो वोल्केनिज्म होता है। कायरो वोल्केनिज्म का मतलब होता है जैसे नॉर्मल वोल्केनिज्म होता है तो मैग्मा या लावा बाहर आता है, और जब कायरो वोल्केनिज्म होता है तो आइसी मटेरियल बाहर आता है। एक बार यूपीएससी ने भी क्वेश्चन पूछा था क्रायोस्फीयर के बारे में, तो जल्दी जल्दी बताइएगा मुझे क्रायोस्फीयर क्या होता है, कमेंट सेक्शन में मेंशन करिएगा। देखिए क्या है, ये जो सीरस है वो लार्जेस्ट ऑब्जेक्ट है एस्टेरॉयड बेल्ट में, मार्स और जुपिटर के बीच में। तो देखिए ये इनर सोलर सिस्टम में आता है, इसीलिए वाला स्टेटमेंट सही था। इसके ना मून है ना रिंग है। देखिए पांच और ड्वार्फ प्लेनेट को रिकॉग्नाइज किया गया है, उनके नाम जान लेते हैं, सीरस, प्लूटो, इरिस, मेकमेक और होमिया। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन थ्री जो है वो परसीड्स मीटियोर शावर के बारे में है। आइए स्टेटमेंट्स को ध्यान से पढ़ लेते हैं। पहला स्टेटमेंट कहता है कि ये एनुअल सेलेस्टियल इवेंट है जहाँ पे ब्राइट मीटियोर और फायरबॉल शूट करते हैं स्काई में। दूसरा स्टेटमेंट ये कहता है इसका जो नाम पड़ा है वो कॉन्स्टिलेशन परस्यूस के नाम पे पड़ा है। तीसरा स्टेटमेंट कहता है कि इंडिया में पॉल्यूशन और मानसून क्लाउड्स की वजह से परसीड्स को देखना मुश्किल होता है। तो बताइए कौन कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं। मैं आपको बता देना चाहता हूँ सारे के सारे स्टेटमेंट करेक्ट हैं, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाता है। आइए जान लेते हैं इसके बारे में भी। देखिए जो ये मीटियोर शावर है ना, वो एक एनुअल सेलेस्टियल इवेंट है जो कि आपको 17 अगस्त से 26 अगस्त 2020 के बीच में दिखेगा। पता नहीं इंडिया से दिखेगा भी कि नहीं, कभी नहीं दिखता। देखिए इसमें क्या होता है कि मीटियोर शावर होता है जिसमें ब्राइट मीटियोर्स और फायरबॉल शूट होते हैं, इसलिए वाला स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट था। और इसका जो नाम पड़ा है वो कॉन्स्टिलेशन परस्यूस के ऊपर पड़ा है, और इंडिया में इसलिए नहीं देख पाते इसको क्योंकि पॉल्यूशन और मानसून क्लाउड्स बीच में आ जाते हैं, तो देखना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। जो फोर्थ क्वेश्चन है वो स्टारशिप के रिगार्डिंग है, यह हाल में ही न्यूज़ में था। बताइए स्टारशिप क्या है? सैटेलाइट है, यूएवी है, अनमैन्ड एरियल व्हीकल, तीसरा है कि स्पेसक्राफ्ट है या स्पेस स्टेशन है। जल्दी बताइए कौन सा करेक्ट है।
मैं आपको बता देना चाहता हूँ जो स्टारशिप है वो एक स्पेसक्राफ्ट है। आइए जान लेते हैं स्टारशिप के बारे में। देखिए, आप सबने स्पेस एक्स के बारे में तो सुना ही होगा। ये वही कंपनी है जो फैल्कन लॉन्च व्हीकल बनाती है। इसने ही स्टारशिप को भी बनाया जो कि एक स्पेसक्राफ्ट है। सबसे अच्छी बात इसके में क्या है, इसमें सुपर हैवी बूस्टर रॉकेट है और ये एक रीयूजेबल ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है जिसको बार बार यूज़ किया जा सकता है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, इसमें क्रू और कार्गो दोनों एक साथ कैरी किया जा सकता है, अर्थ ऑर्बिट में, मून तक या मार्स तक। और यहाँ तक कि स्पेस एक्स ने जानते हैं वो डिस्क्राइब किया है कि ये वर्ल्ड का मोस्ट पावरफुल लॉन्च व्हीकल है जो कि 100 मीट्रिक टन तक का वेट अर्थ ऑर्बिट तक पहुँचा सकता है। और इसके फीचर्स के बारे में भी जान लेते हैं। इसका सबसे अच्छा फीचर ये है ना कि देखिए, कोई भी जो कंपनी है वो इकोनॉमिकल होना चाहती है, मतलब अपने मिशंस को इकोनॉमिकल बनाना चाहती है। तो इसका सबसे अच्छी बात है ये जो सैटेलाइट्स को डिलीवर करेगा वो लोअर मार्जिनल कॉस्ट पे करेगा as compare to Falcon vehicle, ठीक है। और फर्दर फीचर्स को भी जान लेते हैं इसके बारे में। देखिए आगे क्या मेंशन्ड है। आगे ये कि ये कैरी करता है large amount of cargo moon तक भी, और साथ में ये human space flight development and research पे भी हेल्प करेगा। और इंटरप्लेनेटरी मिशंस भी सोचा जा रहा है, वो बीइंग डिज़ाइन में अभी, मतलब ये प्लान किया जा रहा है कि इंटरप्लेनेटरी मिशंस भी इस स्पेसक्राफ्ट के थ्रू पॉसिबल किए जाएं। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। जो फिफ्थ क्वेश्चन है वो पूरा 2.0 के बारे में है। आइए स्टेटमेंट्स को ध्यान से पढ़ लेते हैं। पहला स्टेटमेंट कहता है ये सेंट्रल सेक्टर स्कीम है जो कि ministry of housing and urban affairs के द्वारा लॉन्च की गई है। दूसरा स्टेटमेंट ये कहता है कि इस स्कीम के अंतर्गत लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटीज़ और अर्बन एमिनिटीज़ मिलेगी रूरल एरियाज़ में, जो कि ब्रिज करेगी रूरल अर्बन डिवाइड को। तो बताइए कौन कौन से स्टेटमेंट करेक्ट है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है, पहला इनकरेक्ट है। इस हिसाब से ऑप्शन बी करेक्ट हो जाता है। आइए देख लेते हैं पूरा के बारे में। देखिए जो पूरा है ना वो सेंट्रल सेक्टर स्कीम तो है, लेकिन वो है कि वो लॉन्च जो की जाती है वो रूरल डेवलपमेंट के द्वारा की गई है, इसलिए पहला स्टेटमेंट इनकरेक्ट था। दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट था कि इसका जो प्रोविज़न है वो लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटीज़ को प्रोवाइड करना है, कहाँ पे, रूरल एरिया में, जिससे कि रूरल और अर्बन डिवाइड को ब्रिज किया जा सके। देखिए रूरल और अर्बन डिवाइड पढ़ के मुझे एक बात याद आती है, सैटेलाइट सिटी। आपने भी सुना होगा, जब ने आपने रूरल एंड अर्बन डिवाइड पढ़ा होगा तो सैटेलाइट सिटी का नाम सुना होगा। तो आपका पहला काम यह है कि सैटेलाइट सिटी के बारे में पता करिए और कमेंट सेक्शन में मेंशन करिए कि सैटेलाइट सिटी होता क्या है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। जो सिक्स्थ क्वेश्चन है वो रिगार्डिंग सीड बॉम्ब है। आइए स्टेटमेंट्स को ध्यान से पढ़ लेते हैं। पहला स्टेटमेंट कहता है कि ये एक छोटी सी बॉल है जो कि बनी हुई है कंपोस्ट, क्ले और सीड्स के कॉम्बिनेशन से। दूसरा स्टेटमेंट कहता है इसका जो यूज़ है वो रीवेजिटेशन और रिफॉरेस्टेशन के लिए किया जाता है फ्रेजाइल इकोसिस्टम्स में। तो बताइए कौन कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है।
तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ दोनों के दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं, तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाता है। आइए जान लेते हैं सीड बॉम्ब के बारे में। देखिए, हाल में उड़ीसा के अट्टागढ़ फॉरेस्ट डिवीजन में इस सीड बॉम्ब का यूज़ किया गया है। ठीक है, तो ये क्या करता है कि सीड बॉम्ब का काम क्या है, रिजर्व फॉरेस्ट के एरियाज में फूड स्टॉक को एनरिच करेगा। मतलब फूड स्टॉक कम हो गए होंगे, जंगली जानवरों के लिए पेड़ पौधे कम हो गए होंगे, तो उनके फूड स्टॉक को ये क्या करेगा, रीस्टोर करेगा। ठीक है, इसको बॉम्ब क्यों कहते हैं? ये बॉम्ब कुछ नहीं है, एक बॉल है। बॉल में होता क्या है कि क्ले और कंपोस्ट और सीड तीनों को मिला के एक बॉल बना लेते हैं, दिखने में ये बॉम्ब जैसा होता है। इन तीनों का काम क्या है, जो कंपोस्ट होता है ना वो सीड को जर्मिनेट करने के लिए न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करता है। देखिए, offer nutrients to germinate the seed. और जो क्ले होता है ना वो सबको एक साथ बाइंड करके रखता है, ठीक है, और एक सीड बॉम्ब का फॉर्म देता है। होता क्या है कि इन बॉम्ब्स को मतलब एयरक्राफ्ट के थ्रू, हेलीकॉप्टर के थ्रू या यूए यूएवी के थ्रू, एरियल व्हीकल्स के थ्रू ऊपर से नीचे ड्रॉप किया जाता है। तो ये क्ले क्या करता है, बाइंड करके रखता है और इतना हार्ड होता है कि ये टूटता नहीं नीचे गिरने पे। और इनका यूज़ जो है वो रिवेजिटेशन और रिफॉरेस्टेशन के लिए ही किया जाता है फ्रेजाइल एरियाज़ में। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। सेवेंथ क्वेश्चन है वो रिगार्डिंग है सुरक्षा के बारे में। आइए स्टेटमेंट्स को ध्यान से पढ़ लेते हैं। पहला स्टेटमेंट कहता है ये एक पोर्टल है जो कि ह्यूमन एलिफेंट कॉन्फ्लिक्ट के ऊपर है, जिसको लॉन्च किया गया है ministry of environment forest and climate change के द्वारा। दूसरा स्टेटमेंट कहता है कि लेडार लेडार टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाएगा इसमें फूड और वाटर के ऑगमेंटेशन के लिए फॉरेस्ट एरियाज़ में, जिससे कि जानवरों को खाना और पानी मिल सके। तो बताइए कौन कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ दोनों के दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाता है। आइए जान लेते हैं इसके बारे में। देखिए, वर्ल्ड एलिफेंट डे के दिन ministry of environment forest and climate change के द्वारा इस पोर्टल को लॉन्च किया गया है और इसका इनिशिएटिव यही है कि फॉरेस्ट एरियाज़ में एनिमल्स को फूड और वाटर प्रोवाइड किया जाए, जिससे कि वो बाहर ना आए, मतलब अपना हैबिटेट जो है वो क्रॉस करके बाहर ना आए। ऐसा होता है ना कि कभी-कभी दो हैबिटेट ऐसे होते हैं और बीच में से रोड जाती रहती है, तो अगर मान लीजिए यहाँ पे फूड और वाटर की कमी हो गई तो वो मूवमेंट करेंगे, तो कभी वो रोड के थ्रू आ जाते हैं और दूसरे हैबिटेट में जाने की कोशिश करते हैं। तो कभी क्या होता है जब वो रोड पे आते हैं तो ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है। तो इसी चीज़ से बचने के लिए इस, इस पोर्टल को लॉन्च किया गया है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए क्वेश्चन एट में कुछ स्टेटमेंट्स मेंशन है, आइए स्टेटमेंट्स को ध्यान से पढ़ लेते हैं। पहला स्टेटमेंट कहता है कि रेड सैंडर्स एक एंडेमिक ट्री है नॉर्थ ईस्ट इंडिया का। दूसरा स्टेटमेंट कहता है कि आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इसको एंडेंजर्ड की कैटेगरी में रखा गया है। तो बताइए कौन कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ दोनों के दोनों स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, इसलिए ऑप्शन डी करेक्ट हो जाता है। आइए जान लेते हैं क्यों।
देखिए जो रेड सैंडर्स है ना वो एंडेमिक है साउथ इंडिया में, ना कि और नॉर्थ ईस्ट इंडिया में। रेड सैंडर्स को रेड सैंडलवुड के नाम से भी जाना जाता है। आईयूसीएन की लिस्ट में जानते हैं ये नियर थ्रेटेंड है। पहले ये एंडेंजर्ड स्पीसीज थी, लेकिन 2018 में इसका जो इसको रिक्लासीफाई करके नियर थ्रेटेंड की लिस्ट में डाल दिया गया है। साइट्स की जो लिस्ट में है वो अपेंडिक्स 2 में है। इसका मतलब ये है कि अगर इसका आपको एक्सपोर्ट करना है तो आपको परमिशन लेनी पड़ेगी, मतलब सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा एक्सपोर्ट करने से पहले। इसका डिस्ट्रीब्यूशन देख लेते हैं। ये ट्रॉपिकल ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट है जो कि पालाकोंडा और शेषाचलम हिल रेंजेस में पाया जाता है, जो कि आंध्र प्रदेश में है। इसको तमिलनाडु और कर्नाटका में भी पाया जाता है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। जो नाइन्थ क्वेश्चन है हमारा वो नेटमो के बारे में है, national atlas and thematic mapping organisation. हमें बताना है कि ये किसके अंतर्गत आता है। मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंतर्गत, department of science and tech के अंतर्गत, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर, या ministry of electronics and information technology के अंडर। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ ये department of science and tech के अंतर्गत आता है। चलिए देख लेते हैं नेटमो के बारे में। देखिए जो नेटमो है ना वो एक प्रीमियर एजेंसी है अप्लाइड जियोस्पेशियल टेक्नोलॉजी और पॉइनियर है थीमेटिक मैपिंग और एटलस कार्टोग्राफी में। ये सारा कुछ department of science and tech के अंतर्गत आता है और इसकी मिनिस्ट्री जो है वो साइंस एंड टेक्नोलॉजी है। इसका जो काम है ना वो थीमेटिक मैप्स को बनाना, एटलसेस को बनाना, कहाँ के लिए, नेशनल, स्टेट और डिस्ट्रिक्ट ब्लॉक लेवल के लिए। हाल में ही जो नेटमो ने ना ब्रेल एटलसेस भी बनाए हैं जो कि विजुअली इम्पेयर्ड पर्सनस के लिए बेहतर होंगे। तो यही सब सारी इन्फॉर्मेशन थी नेटमो के बारे में। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। जो टेंथ क्वेश्चन है वो ब्लू स्काई रिसर्च के बारे में है। बहुत बार न्यूज़ में देखा गया है, हमें बताना ये किससे रिलेटेड है। ये पहला स्टेटमेंट ये कहता है कि ये रिलेटेड है सोशल सोलर इंजीनियरिंग इंजीनियरिंग के बारे में, जो कि ये पता लगाएगा कि कैसे रिड्यूस करते हैं हीट ट्रैपिंग क्लाउड्स को। दूसरा स्टेटमेंट है वो डीप ओशियनिक स्टडी के बारे में है, पॉलीमेटिक पॉलीमेटेलिक नेड्यूल्स के बारे में। तीसरा स्टेटमेंट क्या है, साइंटिफिक रिसर्च है जो कि किसका गोल अभी तक क्लियर नहीं, विदाउट अ क्लियर गोल और नन ऑफ the above. तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ ये साइंटिफिक रिसर्च जो है वो रिलेटेड है एक साइंटिफिक रिसर्च से जो विदाउट अ क्लियर गोल के ऊपर है। तो आइए जान लेते हैं इसके बारे में। देखिए जो ब्लू स्काई रिसर्च होता है ना उसको ब्लू स्काई साइंस भी कहते हैं। एक्चुअली क्या ये एक रिसर्च है जिसका कोई गोल नहीं है, कोई मोटो नहीं है, बस ये रिसर्च चलती रहती है। मतलब इसका जो एजेंडा है वो एंटिसिपेटेड नहीं है, अनएंटिसिपेटेड है। अचानक से कुछ साइंटिफिक ब्रेक थ्रू होती है और कुछ इनोवेशन हो जाता है और कुछ इन्वेंट हो जाता है, और वो जो इन्वेंट होता है वो मोर वैल्यूएबल होता है, ज़्यादा वैल्यूएबल होता है, जो कि एजेंडा ड्रिवन से भी होता है। जैसे मान लीजिए आप कुछ एम बना के चल रहे हैं, उसको अचीव कर लिए, उससे भी ज़्यादा वैल्यूएबल होता है क्योंकि ये अनएंटिसिपेटेड होता है। इसका एक बहुत बढ़िया एग्जाम्पल है genetics and stem cell biology. पहले ये लगता था कि इसका जो सिर्फ थियोरेटिकल एस्पेक्ट के लिए यूज़ में रहेगी, लेकिन बाद में पता चला इसका इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है। और ये जो, अ, ये जो एग्जाम्पल मैंने आपको बताया स्टेम सेल बायोलॉजी के बारे में, ये भी अनएंटिसिपेटेड साइंटिफिक ब्रेक थ्रू था, अचानक से इन्वेंट हो गया था। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। Okay, that's the end of the video. Thank you for watching it. If you found it knowledgeful, please hit the like button and subscribe to our channel. One thing more, if you if you want to access our free study material, you can join our Telegram group. The link will be provided in the description box. And thank you for watching it. Have a good day.